Hello friends, welcome to Manzil. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसी यूनिक इन्फॉर्मेशन जो आपने शायद पहले कभी नहीं सुनी हो। This video is very unique, बाकी मैं वीडियो जितनी भी बनाई है और वो है ऑस्ट्रेलिया को लेकर। अब ऑस्ट्रेलिया को लेकर ऐसा क्या यूनिक है, and the main topic of this video is Australia without IELTS. Quite wondering कि हमने ये सुना था कि UK without IELTS is possible और ये होता भी है, बट ऑस्ट्रेलिया विदाउट IELTS ये मैंने पहले कभी नहीं सोचा और कभी सुना भी नहीं। बट अब इसकी जो वीडियो की मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ, सबसे पहले तीन क्वेश्चन आते हैं इसको लेकर कि क्या ऑस्ट्रेलिया विदाउट IELTS लीगल है, इलीगल है, और अगर लीगल है तो इसकी क्या क्या फिजिबिलिटी है इसकी। तो यहाँ पे मेन बात करते हैं फिजिबिलिटी की कि अगर हम फिजिबिलिटी की बात करते हैं किसी भी कंट्री को लेकर तो वीज़ा लगाने के, वीज़ा प्रोसेसिंग के काफ़ी टेक्निक्स होती हैं, चाहे वो स्पाउस एक टेक्निक लगा लीजिए, चाहे हम पीआर की लगा लीजिए या फिर स्टूडेंट वीज़ा एक हम लगा लें। तो ये हमारी काफ़ी तीन तरह की हमारी कैटेगरीज आती हैं। और चौथी हमारी आपको पता ही है कि एज ए ट्रैवल अगर हमने जाना हो, बट इसमें भी काफ़ी ज़्यादा टेक्निक्स होती हैं जिसे हम कहते हैं IELTS. और IELTS हमारी एक तरह का इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट होता है नॉन इंग्लिश कंट्री के स्टूडेंट्स के लिए, फॉर एग्जांपल इंडिया के स्टूडेंट्स के लिए या कोई और जिन्होंने इंग्लिश कंट्री में जाना है, जहाँ पे जो इंग्लिश है वो फर्स्ट लैंग्वेज है या फिर कंसीडर की जाती है एज ए फर्स्ट लैंग्वेज। तो जैसे कि किसी ने यहाँ पे इंडिया से अगर ऑस्ट्रेलिया या फिर कनाडा जाना है, फॉर एग्जांपल हम कनाडा जाना है, तो कनाडा के लिए उसको जो है IELTS देना पड़ता है और नहीं तो पीटीई देना पड़ता है, और PTE is another English language test. So वो एक हमारा ज़रिया बनता है, एक हमारा पासवे बनता है कि हम कनाडा जा सकें। बट जो ऑस्ट्रेलिया विदाउट IELTS का जो ये टॉपिक है, यहाँ पे फिजिबिलिटी की क्या बात मैं करती हूँ कि IELTS हम करते हैं इंग्लिश प्रोफिशेंसी के लिए कि कितना बच्चे की फ्लुएंसी है उस लैंग्वेज को सुनने के लिए, समझने के लिए कि वो वहाँ जाके सर्वाइव कर पाता है या नहीं कर पाता है। और यहाँ पे लेकर कुछ सिस्टम्स होते हैं रिगार्डिंग एकेडमिक को लेकर, और एकेडमिक को लेकर क्या होता है कि बच्चे का एकेडमिक बैकग्राउंड कैसा है, उसके जो बोर्ड के मार्क्स कैसे हैं, उसने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, और उसका बोर्ड जो है वो जैसे पंजाब बोर्ड होता है, ये गवर्नमेंट बोर्ड तो नहीं है। ये बहुत चीज़ें मैटर करते हैं एक फ़ाइल को लगाने के लिए। ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया में भी ये चीज़ें मैटर करती हैं। और ऑस्ट्रेलिया में कुछ specific colleges and universities related to कुछ स्पेसिफिक कोर्सेज ऐसी जगहें हैं जो आपको विदाउट IELTS इनविटेशन देता है।
अब जो ये इनविटेशन वाली बात है कि वो कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ या फिर ऐसे कोर्स होते हैं ऑस्ट्रेलिया में, तो येस गाइस ये एग्जिस्ट करते हैं और ये है। तो इसके रिगार्डिंग मैं आपके साथ अगली वीडियो में शेयर करूंगी कि ये कौन-कौन से कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं और कौन से कोर्स आप लेकर ऑस्ट्रेलिया में जो है विदाउट आइल्स जा सकते हैं। बट दिस इज़ ट्रूथ, आप जा सकते हैं। अब सेकंड वे क्या होता है कि अगर आपकी गैप ज़्यादा है फॉर बहुत ऑन द केसेस, अगर आपने टेन प्लस टू की है या ग्रेजुएशन की है और अगर आपका बीच में या फ्रेश केस हो या फिर दो तीन साल के गैप है बीच में और आपके जो मार्क्स जो हैं सिक्सटी फाइव परसेंट के ऊपर हैं, तो आप एलिजिबल हैं इन कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ में विदाउट आइल्स के लिए अप्रोच करने के लिए। अब ये जो फाइलिंग है कि आ, मैं कह रही हूँ कि किसी भी इंस्टीट्यूट या फिर किसी भी एजेंट के पास जाकर आप लगवा सकते हैं, बट वाई मंजिल? मंजिल के पास ये फाइल लगाने का आपका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आपको मिलता है हंड्रेड परसेंट रिस्क फ्री प्रोसेस। कहीं ना कहीं आप भी पता करते होंगे कोई ना कोई एजेंट के जो हैं काफ़ी रिस्क रहते हैं जो कि मार्केट में चलते हैं, बट मंजिल का अभी तक ऐसा कोई क्रिएट नहीं हुआ है ताकि आप बैकग्राउंड भी चेक कर सकते हैं। तो this is the main benefit कि अगर आप मंजिल के साथ प्रोसेस करवाते हैं, क्योंकि आपका हंड्रेड परसेंट जो रिस्क फ्री फाइल प्रोसेसिंग की गारंटी हम देते हैं। और उसके अलावा जी मेन क्वेश्चन ये आता है कि ये किस इनटेक की बात कर रहे हैं, तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे फेब इनटेक की, कि अगर आप ऑस्ट्रेलिया जाना चाहते हैं तो अभी जो लेटेस्ट इनटेक है वो फेब्रुअरी इनटेक है। और फेब्रुअरी इनटेक में ये कहती हूँ कि बहुत लिमिटेड कोर्स, बहुत लिमिटेड सीट्स हैं, बिकॉज क्योंकि कुछ स्पेसिफिक यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस ही ये प्रोवाइड कर रही है विद लिमिटेड कोर्सेज। तो अगर आप भी अप्लाई करना चाहते हैं ऑस्ट्रेलिया के फेब के लिए तो आप अभी कॉल कीजिए मंजिल को, क्योंकि बहुत लिमिटेड केसेस हैं। और जैसे कि ऑस्ट्रेलिया ने चार्टर्ड प्लेन्स के थ्रू जो है वो ट्रैवल भी शुरू कर दिया है, जैसे कि अभी चाइना का बैच चल चला जा चुका है और इंडिया का भी जो है दिसंबर और जैन फेब के बीच में आने वाला है। सो अगर आपको ट्रैवल को लेकर कोई प्रॉब्लम है तो वो भी कोई सिनेरियो नहीं है। File is in the process and if you want to apply your file Feb intake के लिए, so this is the right time guys. Thank you.